अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी मेरी मॉर्निंग रूटीन। सुबह के नाश्ते के बाद की रूटीन है। मैं नाश्ता करने के बाद बर्तन धोती हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं अपने बर्तन क्लीन कर रही हूँ। अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो यहाँ पे मैंने अपने बर्तन वॉश कर लिए और यहाँ पे मैं दराज जमा रही हूँ। बहुत ज़्यादा मैसी हो गई थी, हो जाती है। मैंने किचन की पूरी दराज सेट कर दी, सारे स्पून स्पून सब अपनी जगह पे रख दिए। यहाँ पे सुबह सुबह बहुत ज़्यादा जल्दी जल्दी में काम होता है। और यहाँ पे मैं दराज के ऊपर का ये जो स्लिप है ये सारा क्लीन कर रही हूँ, क्योंकि मैं सबसे पहले यहाँ पे यखनी चढ़ाऊँगी, पुलाव बना रही हूँ मैं आज। सबसे पहले जब किचन क्लीन हो जाता है फिर काम करने में ही मज़ा आता है। तो सबसे पहले मैं किचन क्लीन कर लेती हूँ अपने बर्तन धोने के बाद। और यहाँ पे मैं बीफ वॉश कर रही हूँ पुलाव के लिए। फिर पुलाव बनाने के लिए सबसे पहले मैंने बीफ लिया है। इसकी अगर फुल रेसिपी बोलेंगे तो मैं चैनल पे अपलोड कर दूँगी। बीफ डालने के बाद इसके अंदर हरी मिर्ची, साबुत धनिया, सौंफ, काली मिर्ची, बड़ी इलायची, लौंग, ज़ीरा और अदरक लहसुन ये सब ऐड कर दें। अदरक लहसुन ऐड करने के बाद यहाँ पे मैं दो जग भर के पानी का ऐड कर रही हूँ इसके अंदर। उसके बाद इसकी लीड लगा के गोश्त गलने के लिए छोड़ दूँगी मैं यहाँ पे। उसके बाद जो जितना मैस हुआ था वो सब क्लीन करूँगी। किचन पूरा अपना बिल्कुल नीट एंड क्लीन। यहाँ पे मैंने अपना पूरा किचन साफ़ कर लिया है। यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, देखिए पूरा क्लीन हो चुका है। यहाँ पे मेरे बर्तन भी धुल चुके हैं, तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ पूरा किचन मेरा क्लीन हो चुका है। यहाँ पे मैंने ऑनियन, पुदीना सब कुछ तोड़ के रख लिया था। मैंने बोला जितनी देर में मेरे गोश्त गलेगा इतने में मैं अपना सारा काम निपटा लेती हूँ। यहाँ पे फिर मैं झाड़ू दे रही थी। यहाँ पे मैं सफाई करने के बाद अपने राइस भिगो दूँगी। एक घंटे पहले भिगोना ये वाले चावल। मैं दो किलो राइस पका रही हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे दो कप ऑयल डाला है इसके अंदर, यानी दो पाव हो गए। और ऑनियन डालें, चार ऑनियन। इसको अच्छी तरीके से सौते कर लेंगे, बिल्कुल ये सॉफ्ट हो जाए। इसके बाद इसमें हाफ़ मैं फ्राई करूँगी और हाफ़ निकाल लूँगी एक साइड पे। हाफ़ इसलिए निकाल रही हूँ, पुलाव में ऊपर से डाल के खाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं। यहाँ पे मेरा गोश्त भी गल चुका था, तो मैंने यखनी में से गोश्त निकाल के ऑयल के अंदर डाल के उसके अंदर हरी मिर्ची का पेस्ट और अदरक लहसुन, तेज़पत्ता और छोटी वाली इलायची ये सब ऐड करके उसको अच्छी तरीके से भून लेंगे। और नमक मैंने इसके अंदर फिर ऐड किया था, यखनी में भी डाला था और इसमें भी डाला था। यहाँ पे इसको दस मिनट के लिए छोड़ दूँगी अच्छी तरीके से वो फ्राई होने के लिए। और फिर मैं इसमें पुदीना और दही ऐड कर दूँगी यहाँ पे।
इस तरीके से आप पुलाव बनाएंगे तो बहुत ज़बरदस्त बनेगा आपका। अगर आप बोलेंगे तो मैं फुल रेसिपी भी चैनल पे डाल दूँगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और यहाँ पे मैं दही डालने के बाद थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ दूँगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए। यहाँ पे इसके बाद मैं इसके अंदर यखनी ऐड कर दूँगी। यखनी को छान लेंगे ताकि एक भी कोई सीट वगैरह नहीं जाए पुलाव में, क्योंकि मुंह में आता अच्छा नहीं लगता। यहाँ पे मैंने यखनी भी इसके अंदर ऐड कर लिया। अब मैं इसमें राइस ऐड करूँगी। चावल हम तभी ऐड करेंगे जब पानी के अंदर बॉयल आ जाए हल्का सा, फिर हम इसके अंदर राइस ऐड करके और उसको अच्छी तरीके से तेज़ बॉयल दे लेंगे। अच्छी तरीके से राइस डालने के बाद इसको मिक्स करेंगे और उसके बाद फिर मैं लिड लगा के छोड़ दूँगी दस पंद्रह मिनट के। चावलों का पानी खुश्क नहीं हो जाता। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा रायता बना रही हूँ और उसके बाद ये दम दे दिए मैंने दस पंद्रह मिनट के लिए। यहाँ पे मेरे राइस तैयार है।
माशाअल्लाह से कितना प्यारा हमारा पुलाव रेडी हुआ है।
देखें कितने खूबसूरत और कितने टेम्पटिंग लग रहे हैं और यकीन करें बहुत ज़बरदस्त बने थे। बस इसके बाद हमने खाना खाया दस्तरखान लगा के। बस यही थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और बस यही थी आज की वीडियो। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।